HELLO STUDENTS, next हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 17 Exercise 9.2 के लिए। क्या कह रहा है, P A B is the mid point of line segment between axis. ठीक है भाई, तो line segment between the axis like that बनेंगे। ओके, इसको मैं नेमिंग दे रहा हूँ ए, एक्स एक्सिस के ऊपर एक्स की वैल्यू होती है बट वाई की वैल्यू नहीं होती है, this is known as Y. इसको बी आप लेट कर सकते हो, इसको आप बी लेट कर सकते हो। यहाँ पर एक्स की वैल्यू जीरो होती है बट वाई की वैल्यू हो सकती है, तो मैं यहाँ पे वाई लेट कर रहा हूँ। ठीक है, अभी बोल रहा है पी क्या है, इसका मिड पॉइंट है, इस पॉइंट का पी क्या है, मिड पॉइंट है, जो कि ए कॉमा जीरो हो गई। ठीक है, line segment show that the equation of, इस लाइन की इक्वेशन ये होगी, ये आपको प्रूफ करना है। ठीक है, सबसे पहले बाय सेक्शन फॉर्मूला क्या कहता है कि जो मिड पॉइंट है आपके पास पी ए बी, उसका मतलब क्या होगा, उसका मतलब होगा x one plus x two divide by two and y one plus y two divide by two. In equation को देख के मैं कह सकता हूँ एक्स वन वाई वन, और इसे देख के कह सकता हूँ मैं एक्स टू वाई टू। ठीक है भाई, देखो एक्स वन का मतलब कितना है मेरे पास, एक्स वन का मतलब है मेरे पास जीरो, एक्स टू का मतलब है मेरे पास x divide by two, y one का मतलब कितना है मेरे पास वाई, और वाई टू का मतलब है जीरो। ठीक है, अगर मैं इसको कंपेयर करता हूँ आपस में, अगर मैं इसको कंपेयर करता हूँ आपस में तो मेरे पास क्या हो जाएगा, ए का वैल्यू आ जाएगा x by two and y का वैल्यू, अ, ये आ जाएगा जीरो, इससे कंपेयर हो जाएगा, ये इससे कंपेयर। ये मैंने कैसे किया, मेरी बात सुनो, जो मिड पॉइंट होता है वो मिड पॉइंट कैसे निकलता है, मिड पॉइंट ऐसे निकलता है कि ये दोनों जो पॉइंट्स है मेरे पास, इनको हाफ करने पर और इन दोनों को मतलब वाई वालों को हाफ करने पर ये पॉइंट निकलना चाहिए। ये ए कोमा बी था बाय द वे, ना, थोड़ा सा मिस्टेक कर रहे हैं अपन, ए कोमा बी है ये, ना। ओके, अब ठीक है, यहाँ देखो x का वैल्यू निकल के आ जाएगा टू ए एंड y का वैल्यू कितना निकल के आ जाएगा टू बी। मुझे बताओ पहले तो यहाँ तक समझ में आ गया सारा कंसेप्ट आपको। ए और बी के मैंने मतलब x और y के मैंने पॉइंट्स निकाल लिए। ठीक है, अब आगे सुनना, अब हमारे पास जो लाइन हमें निकालनी है, we have line, we have line passes through, ध्यान से देखना, पासेस थ्रू वो किससे पास कर रही है, ए और बी से, जिसमें कि ए का पॉइंट है एक्स कॉमा जीरो। अब एक्स की वैल्यू अभी भी निकाली है मैंने, एक्स की वैल्यू टू है, एंड बी का जो पॉइंट है वो क्या है मेरे पास, बी का है zero comma y, zero comma two b. मेरे ख्याल में इसमें कोई नहीं दिक्कत आ रही होगी आपको एक्स वाई वाले पॉइंट लिखने में, नहीं है। ठीक है, अब मेरी बात सुनना ध्यान से, मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, मैंने ए का पॉइंट निकाल लिया और मैंने बी का पॉइंट निकाल लिया है। अगर कोई लाइन इनसे पास कर रही है आपके पास, तो ये आपके लिए as a x one y one and as a x two y two. Equation of line क्या होती है, रिक्वायर्ड इक्वेशन क्या हो जाएगी आपके पास, y minus y one equals to m x minus x one. अब आप y माइनस वाई वन की वैल्यू लिखो, y माइनस वाई वन की वैल्यू है जीरो, m की जगह क्या आएगा आपके पास, y two minus y one upon x two minus x one and here x minus x one की वैल्यू कितनी है आपके पास, टू ए, एक्स वन की वैल्यू टू ए हो गई और वाई वन की वैल्यू जीरो आ गई। तो ये y बचा यहाँ पर, वाई टू की वैल्यू देखो, वाई टू की वैल्यू कितनी है two b minus y one की वैल्यू कितनी है जीरो, एक्स टू की वैल्यू कितनी है जीरो माइनस एक्स वन की वैल्यू कितनी है two a, x minus two a, that's it. क्या करें, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ये आपके पास हो जाएगा, हाँ इसको इधर भेज देते हैं तो ये हो जाएगा आपके पास माइनस टू ए वाई, मैंने नेगेटिव के साइन को भी ले गया एक साथ ही है ना, माइनस टू ए पूरा एक साथ ले गया, तो माइनस टू ए वाई, ये टू बी और ये एक्स माइनस टू ए। अब क्या करें, ओपन करो, minus two a y equals to two b x minus two two ज़ा फोर ए बी। अब आप इक्वेशन देखो, इसको यहीं रखो, इसको उठा के इधर भेज दो, इसको उठा के इधर भेज दो, तो ये four a b equals to four a b equals to two b x plus two a y. अब मुझे इक्वेशन जो प्रूव करनी थी उसे थोड़ा गौर करो, मैं इसमें से टू ए बी दोनों नीचे भेज रहा हूँ, एक टू अलग रख रहा हूँ और टू ए बी अलग रख रहा हूँ, है ना। अब देखना मैं क्या करना हूँ, मैं इधर से टू ए बी नीचे भेज देता हूँ, तो ध्यान रखना जब टू ए बी नीचे जाएगा तो दोनों के नीचे अलग अलग लगेगा ये, ना, दोनों के नीचे अलग अलग लगेगा ये। टू से टू कैंसिल, बी से बी कैंसिल, टू से टू कैंसिल, ए से ए कैंसिल, तो ये x upon a y upon b. बताओ समझ में आया क्या? बिल्कुल सर। तो दिस इज हैंस प्रूव्ड। ये आपके पास क्या है, लाइन की क्या आ गई, इक्वेशन आ गई। बताओ क्या समझ में नहीं आया, क्लियर है यहाँ पे? क्वेश्चन नंबर 17 कंप्लीट।